Hello students, welcome back to Chemical Crafter. हमारा CLASS 11th का chapter number second that is structure of atom चल रहा है और जो ये हमारा आज का पार्ट है वीडियो का, ये है पार्ट फिफ्थ उसी चैप्टर का। तो चलिए हम देखते हैं हमारा आज का टॉपिक जो है Discovery of Neutron. हमने इससे पहले देखा था Discovery of ELECTRON और PROTON जो कि हमारे सब एटॉमिक पार्टिकल थे। तो आज हम एक और सब एटॉमिक पार्टिकल की डिस्कवरी देखेंगे जो है neutron. Neutron की जो डिस्कवरी हुई थी वो सबसे लास्ट में डिस्कवर हुआ था और इसको जो डिस्कवर किया था वो किया था हमारे साइंटिस्ट James Chadwick ने और इन द ईयर 1932 इस ईयर में इन्होंने neutron की डिस्कवरी करी थी। और इसकी सबसे लास्ट में डिस्कवरी इसलिए हुई थी क्योंकि neutron के ऊपर कोई भी चार्ज नहीं होता है, कोई भी चार्ज। आपको पता है जो ELECTRON है उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है और जो PROTON है उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है, पर जो neutron है उसके ऊपर कोई भी चार्ज कैरी नहीं होता। इसका मतलब क्या है कि जो ये स्पीशी है ये हमारे पास क्या है, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल स्पीशी है। इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल स्पीशी होने की वजह से ही इसका जो नाम है वो neutron पड़ा। तो जब ये इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है तो इसलिए ये जो neutron, neutron है ये कोई भी जो डिफ्लेक्शन है with respect to positive field और नेगेटिव फील्ड, कोई भी डिफ्लेक्शन यहाँ पे नहीं दिखा रहा था, जो कि हमने अर्लियर एक्सपेरिमेंट्स में देखे थे फॉर ELECTRON और PROTON के लिए। हमने cathode ray discharge tube experiment देखा था जो कि हमें जे जे थॉम्सन ने एक्सप्लेन करा था अच्छे से फॉर ELECTRON और गोल्डस्टीन ने एक्सप्लेन किया था फॉर PROTON। और इन्होंने अपनी एग्जिस्टेंस तभी दिखाई थी जब इन्होंने डिफ्लेक्शन शो करी थी विद रिस्पेक्ट टू पॉजिटिव और नेगेटिव फील्ड में। इसी कारण हमें इनकी जो डिस्कवरी हुई थी ELECTRON और PROTON की वो जल्दी हो गई थी इन कंपैरिजन टू neutron. तो यहाँ पे अब हम देखेंगे कि जो neutron की डिस्कवरी हुई वो कैसे हुई। यहाँ पे जो neutron की जो डिस्कवरी थी उसका जो मेन बेसिक फाउंडेशन थी वो क्या थी, एटॉमिक मास। एटॉमिक मास की वजह से neutron की जो डिस्कवरी वो हुई। साइंटिस्ट ने यहाँ पे क्या देखा कि जब वो एटम का मास कैलकुलेट कर रहे थे, जब एटॉमिक मास मतलब एटम का जब मास कैलकुलेट कर रहे थे तो उन्होंने क्या देखा कि वो गलत ऑब्जर्व हो रहा था। अब इसका एग्जाम्पल के तौर पे देखिए, जैसे हमारे पास हाइड्रोजन एटम है तो इन्होंने इसका मास देखा कि इसका मास कितना होता है, one unified mass, that is one U. Unified mass आपको पता है क्या है, one twelfth mass of carbon twelve, carbon atom का वन ट्वेल्थ मास होगा वो हमारा वन यूनिफाइड होता है। और आपको पता है इसकी वैल्यू कितनी होती है, हमने फर्स्ट चैप्टर में किया था बच्चा, one point six six into ten की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन के जी। ठीक है, तो उन्होंने क्या देखा कि हाइड्रोजन का जो मास है वो किसके इक्वल हुआ, एक PROTON के इक्वल हुआ और उसकी वैल्यू क्या है, ये वाली। ठीक है, तो अब उन्होंने क्या देखा कि इसको क्रॉस चेक करने के लिए उन्होंने इसको बैलेंस करा, बैलेंस मशीन में रखा और उन्होंने देखा कि इसका जो मास है वो 1 A M U that is 1 U ही आया है। तो उन्होंने क्या देखा कि जो प्रोटॉन्स हैं हाइड्रोजन में, आपको पता है कितने प्रोटॉन्स होते हैं, एक PROTON होता है हाइड्रोजन में। तो उन्होंने क्या देखा कि जो PROTON है वो ही कंट्रीब्यूट कर रहा है किसके लिए, मास के लिए एटम के। तो जो PROTON होगा वो ही मास के लिए कंट्रीब्यूट करेगा। फिर उन्होंने अब इसके बाद हीलियम एटम लिया। यहाँ पे जब हीलियम एटम लिया तो उन्होंने क्या देखा, इसके पास 2 प्रोटॉन्स हैं और 2 इलेक्ट्रॉन्स हैं हीलियम एटम के पास। तो उन्होंने देखा जब हीलियम एटम का जो मास जो भी होगा वो कितना होगा, 2 प्रोटॉन्स की वजह से होगा और वो किसके इक्वल हो जाएगा, 2 U, that is 2 unified mass के इक्वल हो जाएगा। और इन्होंने जब कंपेयर करा इसको विद हाइड्रोजन एटम के साथ, तो उन्हें क्या लगा था कि यहाँ पे क्या होगा कि अगर हम यहाँ पे हीलियम रखेंगे, ये हमने हीलियम एटम रखा, उन्होंने पहले इमेजिन करा था कि ऐसा होगा हमारे पास कि अगर हम यहाँ पे 2 हाइड्रोजन एटम रखेंगे तो वो क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा, ये दोनों इक्वल हो जाएंगे। तो जब उन्होंने ऐसा किया, पर यहाँ पर क्या हुआ कि ऐसा नहीं हुआ। उन्होंने क्या ऑब्जर्व करा कि जब उन्होंने हीलियम एटम रखा तो जो उसका वेट था वो बहुत ज्यादा था in comparison to 2 hydrogen atom. ये जो उन्होंने 2 हाइड्रोजन एटम्स रखे, तो फिर साइंटिस्ट ने यहाँ पे इसको बैलेंस करने के लिए एक और हाइड्रोजन रखा यहाँ पे, वो तब भी बैलेंस नहीं हुआ। फिर ये हीलियम एटम तब बैलेंस हुआ जब उन्होंने यहाँ पे 4 हाइड्रोजन एटम्स रखे। मींस कि यहाँ पे एक हीलियम एटम है और यहाँ पे 4 उन्होंने हाइड्रोजन एटम्स रखे यहाँ पे, तब जाके ये इक्वल हुआ। ये भी इक्वल नहीं हुआ और ये जो है ये इक्वल हो गया जब उन्होंने यहाँ पे 4 हाइड्रोजन एटम्स रखे। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो 4 हाइड्रोजन एटम है उनका जो मास है वो क्या है, 4 यूनिट होना चाहिए, 4 यू होना चाहिए, और जो एक हीलियम एटम है उसका मास तो 2 यूनिट होना चाहिए अकॉर्डिंग टू द साइंटिस्ट, है ना, तो 2 यूनिट होना चाहिए। पर जो ये एक्स्ट्रा मास जो यहाँ पे दिख रहा है, ये वाला जो एक्स्ट्रा मास जो दिख रहा है, ये जो मास है, ये मास कहाँ से आ रहा है? अगर उनका जो एटॉमिक नंबर है यहाँ पे इसका क्या है, 2 है और 2 प्रोटॉन्स है, तो इसका जो एक्स्ट्रा मास है ये मास कहाँ से आ रहा है? ये साइंटिस्ट ने जब इस चीज को देखा तो वो बहुत डाउट में आ गए। इसमें रूदरफोर्ड साइंटिस्ट और उनके को साइंटिस्ट सबने इसमें चीजें देखी और उनको एक और चीज का डाउट था इस पे कि अगर हम एटॉमिक नंबर और एटॉमिक मास, एटॉमिक नंबर और एटॉमिक मास को अगर कंपेयर करें हम अलग अलग किसी भी एलिमेंट्स का, अगर आप एग्जाम्पल के तौर पे देखो हीलियम का जो है, हीलियम एटम का कितने होते हैं इसके पास atomic number, that means number of protons, आपको पहले भी बताया मैंने पिछले हमारे प्रीवियस वीडियो में, ठीक है। इसका एटॉमिक नंबर कितना है, टू है, और इसका एटॉमिक मास कितना है, फोर। और लिथियम को देखो जरा, लिथियम का कितना होता है एटॉमिक नंबर थ्री, पर इसका एटॉमिक मास कितना है सेवन। और बेरिलियम का कितना है फोर, और एटॉमिक मास कितना है नाइन। तो जब उन्होंने देखा कि ये जो इतनी वेरिएशन आ रही है एटॉमिक मास में, ये ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि जो मास है वो तो एटम का जो है वो न्यूक्लियस कंट्रीब्यूट कर रहा है, और न्यूक्लियस में तो प्रोटॉन्स कितने इतने हैं, पर जो मास है वो इतना इनका ज्यादा आ रहा है। अगर नंबर ऑफ प्रोटॉन्स टू है तो इसका मास तो टू ही आना चाहिए, पर वो कितना आ रहा है फोर। इसमें नंबर ऑफ प्रोटॉन्स थ्री है तो कितना आना चाहिए मास, थ्री आना चाहिए, पर यहाँ तो सेवन है, यहाँ पे फोर है नंबर ऑफ प्रोटॉन्स, पर यहाँ पे नाइन आ रहा है। तो उन्होंने क्या यहाँ पे देखा कि ये जो है ये बहुत बड़ा डाउट है, सारे साइंटिस्ट बहुत बड़े डिलेमा में आ गए कि ये क्या हो रहा है, जो ये इतना एक्स्ट्रा जो मास आ रहा है वो किसकी वजह से आ रहा है यहाँ पे। तो फिर उसके बाद James Chadwick आए, साइंटिस्ट हमारे James Chadwick ने इन द ईयर 1932 में, इन 1932 में उन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट के थ्रू ये दिखाया कि जो न्यूक्लियस है, जो न्यूक्लियस है यहाँ पे, उसके साथ यहाँ पे PROTON के अलावा कुछ और भी है यहाँ पे, जो कि मास के लिए यहाँ पे कंट्रीब्यूट कर रहा है, पर उसके पास कोई भी चार्ज नहीं है, ठीक है, यहाँ पे कोई चार्ज नहीं है, पर उसका जो मास में है वो क्या है, अपना कंट्रीब्यूशन दिखा रहा है। तो चलो अब हम देखते हैं ये इसका एक्सपेरिमेंट, ये इंट्रोडक्शन है बच्चे जो मैंने आपको अभी अभी बताई है, ये सारी इंट्रोडक्शन है ये वाली, आप इसको रीड कर सकते हैं यहाँ से। तो उनका जो एक्सपेरिमेंट था यहाँ पे, तो उन्होंने क्या किया कि जो यहाँ पे उन्होंने क्या लिया, यहाँ पे एक अल्फा पार्टिकल लिया। अल्फा पार्टिकल का मतलब हीलियम एटम लिया, हीलियम एटम टू एच ई फोर, जो हमने अभी पीछे मैंने आपको बताया हीलियम के बारे में। तो उन्होंने यहाँ पे हीलियम एटम लिया, दैट इज अल्फा पार्टिकल लिया, उसको बॉम्बार्ड करवाया बेरिलियम शीट पे। यहाँ पे ये वाला, ये बेरिलियम की शीट है, इसके ऊपर बॉम्बार्ड करवाया, मींस उस पर स्ट्राइक करवाया। यहाँ पे जब यहाँ पे अल्फा पार्टिकल को इस पे स्ट्राइक करवाया उन्होंने, तो उन्होंने क्या देखा कि यहाँ पे जो है कुछ रेज निकल रही हैं, कुछ रेज। तो जब यहाँ पे बहुत रेज निकल रही हैं तो साइंटिस्ट ने जब इनको स्टडी करा इन रेज को, तो उन्होंने यहाँ पे क्या पाया कि जो ये रेज है, ये रेज क्या है, न्यूट्रल है। उन्होंने ये देखा कि जो ये रेज है ये क्या है, न्यूट्रल।
और इस पर क्या है, न्यूट्रल का मतलब इन पे कोई भी चार्ज नहीं है, कोई भी चार्ज नहीं है। तो इनको इलेक्ट्रिक फील्ड के इंट्रोड्यूस करने के बाद भी इनको स्टडी किया, पर इन्होंने क्या करा, कोई भी डिफ्लेक्शन नहीं दिखाई, इनको कोई फर्क नहीं पड़ा in the presence of electric field. तो ये कंफर्म हो गया यहाँ से कि जब इनको कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा है in the presence of electric field कि जो ये स्पीशी है, जो ये रेज है, ये क्या है, ये न्यूट्रल है, दे आर न्यूट्रल. तो फिर उसके बाद इन रेज को यहाँ पे जो ये रेज निकली, इन रेज को उन्होंने टारगेट करवाया यहाँ पे पैराफिन वैक्स, ये हमारा वैक्स है, दैट इज मोम। मोम पे इन्होंने क्या करवाया, इसको स्ट्राइक करवाया यहाँ पे। तो जब यहाँ पे टारगेट पे यहाँ पर उन्होंने स्ट्राइक किया तो उन्होंने यहाँ पे क्या देखा कि यहाँ से बाहर जो है वो क्या निकल रहे हैं, protons. Protons positively charge particles, ये क्या है, प्रोटॉन्स यहाँ से निकल रहे हैं बाहर की तरफ यहाँ पे। तो उन्होंने क्या कंक्लूड किया कि जो ये रेज है, ये वाली जो रेज निकल रही है, ये है तो जी इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल, और साथ में ये क्या देख रहे हैं कि इसमें बहुत ज्यादा मोमेंटम है, कि इतना ज्यादा मोमेंटम है कि इतने स्पीड से ये लोग आ रहे हैं कि जो वैक्स में जो एटम्स हैं उसमें से ये PROTON को इतनी स्पीड से बाहर निकाल रहे हैं। यहाँ पे इन्होंने इसको बाहर निकाल दिया। इसका मतलब क्या हुआ कि ये एक मैसिव पार्टिकल्स हैं, बहुत बड़े पार्टिकल्स हैं, जिसने PROTON ने इसको ऐसे ही बाहर निकाल दिया यहाँ से, इस वैक्स में से यहाँ पे। तो इतना इनमें स्पीड से आ रहे, इतना मोमेंटम है कि इन्होंने यहाँ से प्रोटॉन्स को बाहर निकाल दिया। उसके बाद जब उन्होंने इसको स्टडी करा तो उन्होंने देखा कि ये जो न्यूट्रल पार्टिकल्स हैं ये क्या है, दीज आर न्यूट्रॉन्स. ये क्या है, न्यूट्रॉन्स। ये एक्सपेरिमेंट था किसका, James Chadwick का। और अभी हम इसके बारे में देख लेते हैं थोड़ी सी थ्योरीज क्या है यहाँ पे। आ, इसका क्या है, neutron क्या है हमारे पास, सब एटॉमिक पार्टिकल है, ठीक है। और ये सब एटॉमिक पार्टिकल का मतलब क्या है, जैसे हमने प्रोटॉन्स, न्यूट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स, हमने प्रोटॉन्स का देखा था it carries positive charge, electron का देखा था इट कैरीज नेगेटिव चार्ज, और हमारा third sub atomic particle that is neutron. तो ये क्या कर रहा है, कैरीज नो चार्ज। और न्यूट्रॉन्स का जब कोई चार्ज नहीं है तो क्या है, उनको हम इजीली डिटेक्ट भी नहीं कर पाते हैं, इसीलिए इनकी जो डिस्कवरी हुई मैंने आपको पहले बताया वो सबसे लास्ट में हुई है। और इन द ईयर 1932 James Chadwick हमारे साइंटिस्ट का नाम, उन्होंने क्या करा, बॉम्बार्ड करवाया बेरिलियम को with the stream of alpha particles, alpha particles that is helium atoms के साथ उन्होंने इसको बॉम्बार्ड करवाया। उन्होंने क्या देखा कि जो पेनिट्रेटिंग रेडिएशंस थी वहां पे क्या हुई, प्रोड्यूस हुई, और उनको कोई फर्क नहीं पड़ा इलेक्ट्रिक फील्ड का, ठीक है। जब भी हमने पीछे अभी देखा आपको बताया मैंने। और उन्होंने इन रेडिएशंस जो थी वो किसकी बनी हुई थी, वो न्यूट्रल पार्टिकल्स की बनी हुई थी, और उनका नाम जो आया वो क्या था, न्यूट्रॉन्स।
फिर उसके बाद उन्होंने जो एक्सपेरिमेंट था neutron का वो किस पर करा, बेरिलियम पे, ठीक है, उसको बॉम्बार्ड करा with alpha particles that is helium, ठीक है। और आपको पता है बेरिलियम का मास कितना है, 9, एटॉमिक मास, ये 9 जो लिखा है बच्चे एटॉमिक मास है। और जो इसका न्यूक्लियर रिएक्शन है यहाँ पे वो हम देख सकते हैं, न्यूक्लियर रिएक्शन जो उन्होंने करवाया था James Chadwick ने, ये आप देख पा रहे हो, उन्होंने क्या करा, न्यूक्लियर रिएक्शन करवाया, किस किस के बीच में, यहाँ पे आप देखो बेरिलियम और alpha particle that is helium, helium atom के बीच में। तो यहाँ पे क्या हुआ कि हाई अमाउंट ऑफ रेडिएशंस निकली, यहाँ पे हाई अमाउंट ऑफ रेडिएशंस निकली थी जो हमने पीछे भी देखा था एक्सपेरिमेंट में, हाई अमाउंट ऑफ रेडिएशंस निकली और ये एक न्यूक्लियर रिएक्शन है। अभी हमने पीछे देखा कि ये क्या है, न्यूक्लियर रिएक्शन है। अभी यहाँ पे न्यूक्लियर रिएक्शन का वर्ड, यहाँ पे मीनिंग क्या है, न्यूक्लियर रिएक्शन है। न्यूक्लियर रिएक्शन का मतलब क्या है, जो रिएक्शन जिसमें न्यूक्लियस इन्वॉल्व हो, न्यूक्लियस जिसमें इन्वॉल्व होंगे उसको हम बोलते हैं न्यूक्लियर रिएक्शंस। ये केमिकल रिएक्शन से डिफरेंट है। केमिकल रिएक्शन जो है वो क्या होती है, उसमें इलेक्ट्रॉन्स का इन्वॉल्वमेंट होता है। केमिकल रिएक्शन में हम देखते हैं ना कि इलेक्ट्रॉन्स का इन्वॉल्वमेंट हो रहा है, कि इलेक्ट्रॉन्स इधर से उधर ट्रांसफर हो रहे हैं, वो उधर से उधर जा रहे हैं। पर जो न्यूक्लियर रिएक्शन है ये कंपैरेटिवली टू केमिकल रिएक्शन बहुत ज़्यादा डेंजरस है। डेंजरस किस एस्पेक्ट में, इसमें बहुत ज़्यादा हाई एनर्जेटिक रेडिएशंस रिलीज होती हैं, लिबरेट होती हैं, ठीक है। आपको पता लग गया कि ये जो न्यूक्लियर रिएक्शन है इसमें क्या है, न्यूक्लियस इन्वॉल्व होता है, इसलिए हम इसको क्या बोल रहे हैं, न्यूक्लियर रिएक्शन। और इसमें बहुत ज़्यादा प्लेंटी अमाउंट ऑफ एनर्जी क्या होती है, लिबरेट होती है। अब इतनी ज़्यादा अमाउंट ऑफ एनर्जी अगर लिबरेट हो रही है तो ऑब्वियसली वो बहुत ज़्यादा डेंजरस है। आपने सुना होगा न्यूक्लियर वेपन्स जो है, मिसाइल्स जो है वो क्या है, वो इन सबसे बनती हैं। तो जब उन्होंने यहाँ पे बेरिलियम यहाँ पे और हीलियम, इनका जब न्यूक्लियस आपस में क्या करा, टकराया आपस में, तो इसमें से क्या हुआ, एक नया न्यूक्लियस निकल कर आया, दैट इज कार्बन एटम का यहाँ पे। और साथ में क्या था, हाई एनर्जेटिक रेडिएशंस रिलीज हुई यहाँ पे, हाई एनर्जेटिक रेडिएशंस। अब आप यहाँ पे देखो जो एटॉमिक नंबर है बेरिलियम का कितना है, 4, ये एटॉमिक नंबर होता है यहाँ पे, ये 4, और इसका हीलियम का कितना है, 2, ठीक है, यहाँ पे हीलियम का कितना है, 2। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे 4 plus 2 that is 6, 6 का हमारे पास क्या बनेगा, एटॉमिक नंबर का कुछ बनेगा, और वो क्या बना हमारे पास, कार्बन। यहाँ पे हमें नया न्यूक्लियस मिला दैट इज कार्बन का। और आप यहाँ देख पा रहे हैं अब इसका जो मास आपने देखा वो क्या होना चाहिए, यहाँ पे अगर आप देखो 9, ये एटॉमिक मास है आपको पता है, और हीलियम का कितना है 4, 9 प्लस 4, अगर आप यहाँ पे देखो तो कितना हो जाएगा 13। तो यहाँ पे जो मास है वो कितना होना चाहिए, 13। पर जो कार्बन का मास है हमें पता है वो तो जी 12 होता है, वो हमने पहले देखा हुआ है, साइंटिस्ट ने पहले निकाला हुआ है, जो कि क्या है, एक यूनिट मास का जो है वो मास कहाँ चला गया, अब ये तो 12 है पर यहाँ पे 13 होना चाहिए, तो जो एक यूनिट मास है वो कहाँ चला गया? साइंटिस्ट ने देखा कि जब एनर्जी रिलीज हुई वहां पे, जब उन्होंने, आपने देखा पीछे उन्होंने वैक्स लगाया था यहाँ पे, ठीक है, पैराफिन वैक्स जब लगाया था तब उन्होंने देखा कि जो वो एनर्जी जो रिलीज हो रही थी, वो जो एनर्जी की रेस थी उसके साथ क्या निकल रहा था वहां पे, neutron. और वो neutron यहाँ पर क्या था, पैराफिन वैक्स पे आके क्या कर रहा था, वो ब्लॉक हो गया था यहाँ पे, और उसने यहाँ से उसके प्रोटॉन्स को रिलीज किया था, ठीक है। तो जब यहाँ पे जो वो ब्लॉक हुआ तो वो क्या था, neutron, जिसपे कोई भी चार्ज नहीं था, दैट इज वो न्यूट्रल स्पीशी थी। और उस पे क्या हुआ, उसी पर एक यूनिट मास साइंटिस्ट ने देखा, जब उसको स्टडी करा उन्होंने देखा कि उसके ऊपर एक यूनिट मास होता है। इसका मतलब क्या हुआ कि जो हाई एनर्जेटिक रेडिएशंस निकल रही थी रिएक्शन में, वो किसकी बनी हुई थी, neutron. वो neutron जो था उन रेडिएशन के साथ जा रहा था। तो जिस पर क्या है, कोई भी चार्ज नहीं है, और आप देख पा रहे हो यहाँ पे कि इसके ऊपर क्या है, कोई भी PROTON भी नहीं है, जीरो एन वन, इस पे कोई भी PROTON नहीं है। यहाँ पे आप देख पा रहे हो जीरो PROTON. अब जीरो PROTON है तो इसके पास क्या है, ELECTRON भी नहीं है, PROTON भी नहीं है और ELECTRON भी नहीं है neutron के पास। तो सिर्फ यहाँ पे क्या है, इसके पास सिर्फ एक यूनिट मास है। यहाँ पे आप देख पा रहे हो एटॉमिक मास कितना है इसका, एक यूनिट मास है। तो इसलिए इसको भी एक सब एटॉमिक पार्टिकल बना दिया गया, क्योंकि ये जो क्या है, ये मास को कंट्रीब्यूट कर रहा है किसी भी एटम के। PROTON के साथ साथ neutron भी क्या कर रहा है, रोल प्ले कर रहा है कि कितना एटॉमिक मास होगा किसी भी एटम का। तो इसका जो मास है वो कितना है, वन यूनिट मास, वन यू, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं, इसमें आगे साइंटिस्ट ने और क्या हमें बताया कि जो इसकी प्रॉपर्टीज देख लेते हैं क्या है। neutron क्या है हमारे पास, एक सब एटॉमिक पार्टिकल है जिसका मास कितना है, 1.67493 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन, जो कि आप देख पा रहे हो कि जो हमारे पास PROTON का मास था उससे थोड़ा सा मास इसका क्या है, ज्यादा है। अभी हम कंपेयर करेंगे लास्ट स्लाइड में अपनी, तब हम देखेंगे इसका जो मास है वो कितना है, इतना है। और इसके बाद साइंटिस्ट ने इसके बारे में और भी स्टडी करी, इसका मास कितना हुआ अप्रॉक्सीमेटली 1.008 AMU atomic mass unit. इसको वन बाई ट्वेल्थ कार्बन एटम से कंपेयर करा तो उसका इतना मास आया, that is equal to the mass of a proton और हाइड्रोजन एटम। अभी आपको बताया, ठीक है, ये उसके इक्वल ही है और इसके पास कोई भी चार्ज नहीं है। अब इस पे कोई चार्ज नहीं है तो obviously charge upon mass, that is charge to mass ratio क्या हो जाएगी neutron की, it is equal to zero. जो हमने ELECTRON और PROTON में निकाली थी ना E upon M charge to mass, तो वो इसकी जो वैल्यू क्या है वो जीरो हो जाएगी क्योंकि इसके पास कोई भी चार्ज नहीं होता। और जो neutron है वो कहाँ पे प्रेजेंट होता है, न्यूक्लियस में, न्यूक्लियस ऑफ एन एटम, वहां पे हमें neutron मिलेगा। और neutron और प्रोटॉन्स क्या है, दोनों ही प्रेजेंट कहाँ होंगे, न्यूक्लियस में, ठीक है। PROTON के साथ साथ neutron भी प्रेजेंट होगा और इनको दोनों को आपस में अगर हम मिला दें तो इनको क्या बोलेंगे हम, टर्म एक न्यूक्लियॉन्स। न्यूक्लियॉन्स का मतलब कि प्रोटॉन्स प्लस न्यूट्रॉन्स, ठीक है।
और neutron के क्या पास है, कोई भी इलेक्ट्रिक चार्ज नहीं होता, तो neutron क्या है, न्यूट्रली चार्ज सब एटॉमिक पार्टिकल है, ठीक है, ये एक सब एटॉमिक पार्टिकल है। और देख लेते हैं आगे हमारा नेक्स्ट इसमें, और जो इसका अप्रोक्सीमेट मास है एटम का in AMU atomic mass unit में, वो किसके इक्वल होगा, entire sum of the neutron और proton present in an atom. तो एंटायर मास जो होगा वो किसके इक्वल होगा, किसी भी एटम का, neutron का सम करना पड़ेगा हमें मास का और PROTON का करना पड़ेगा, तो वो हमें क्या दे देगा, एटॉमिक मास। और अगर हमें neutron का मास कैलकुलेट करना है तो वो कैसे करेंगे, that is mass number minus atomic number. ये भी आप यहाँ से फॉर्मूला देख सकते हो, इसको आप याद कर लो, number of neutrons that is mass number minus atomic number. अब इसको एग्जाम्पल के साथ देख लेते हैं, calculate the number of neutrons in the sodium atom. अब इसको कैसे करेंगे कैलकुलेट, अब वो देख लेते हैं। सोडियम एटम में कितने न्यूट्रॉन्स हैं हमें कैसे पता चलेगा। सबसे पहले हमें क्या देखना पड़ेगा कि सोडियम का जो है एटॉमिक नंबर कितना होता है। यहाँ पे हमें पता है एटॉमिक नंबर कितना है इसका 11, और atomic mass that is mass number कितना है इसका 23। अगर हमें ये चीज पता है तो हमें भी अभी हमने पीछे फॉर्मूला देखा नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स निकालने का, वो क्या था, mass number minus atomic number. अभी अभी हमने पीछे देखा कि इसको हम ऐसे कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर मास नंबर हमें पता है यहाँ पे कितना है सोडियम का, इट इज 23, और एटॉमिक नंबर इसका पता है हमें कितना है 11, और इसको माइनस कर दो, यहाँ पे आ गया हमारे पास 12। तो इतने हमारे पास 12 कितने आ गए, number of neutrons are equal to 12, किसमें, सोडियम एटम में। यहाँ पे आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हो अगर आपको फॉर्मूला याद है। एक और हम एग्जाम्पल देख लेते हैं इसको, कितने न्यूट्रॉन्स हैं एक कार्बन एटम में। यहाँ पे देखते हैं कार्बन का हमें पता है कि जो एटॉमिक नंबर है वो कितना होता है 6, ठीक है, आपको ऐसे देखा होगा आपने, आपको याद आ जाएगा। सिक्स सी ट्वेल्व लिखते हैं हम लोग, यहाँ पे हम लिखते हैं एटॉमिक नंबर और ऊपर लिखते हैं हम एटॉमिक मास, ठीक है। तो यहाँ पे एटॉमिक नंबर पता हमें कार्बन का 6 है और मास नंबर पता है 12 है, तो यहाँ से हम फॉर्मूला लगा देंगे अपना। अभी हमने जो पीछे लगाया that is number of neutrons क्या होता है, mass number minus atomic number. Mass number कितना है हमारे पास 12 माइनस एटॉमिक नंबर कितना है 6, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा 6। तो number of neutrons are equal to 6, ठीक है, इन कार्बन एटम। तो यहाँ से आप इजीली निकाल सकते हो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स कितने हैं। तो अब देखते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ fundamental पार्टिकल्स। यहाँ पे आप कंपैरिजन देख सकते हैं, इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स और neutron जो हमने निकाला है सब एटॉमिक पार्टिकल्स हैं। ELECTRON को हम रिप्रेजेंट करते हैं ई से, स्मॉल ई, PROTON को पी से और एन, neutron को एन से। और इनका जो चार्ज है वो क्या है, कूलम यूनिट्स है इसकी बच्चे, सी जो यहाँ पे लिखा है कूलम है, यूनिट्स है। इसका क्या है, ELECTRON का नेगेटिवली 1.602176 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलम्स, ठीक है। और PROTON का क्या है, इक्वली मैग्नीट्यूड, सिर्फ इसका यहाँ पे क्या है, चार्ज ऑपोजिट होगा, वैसे इक्वल है, इलेक्ट्रॉन्स के बराबर मास है इसका। जो चार्ज है वो क्या है, 1.602176 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन। यहाँ पे जो चार्ज है वो क्या है, PROTON और ELECTRON का इक्वल है, सिर्फ और सिर्फ चार्ज जो है वो ऑपोजिट है।
और neutron में कितना चार्ज है वो हमने अभी देखा जीरो, क्योंकि ये इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल स्पीशी है। अब इनका रिलेटिव चार्ज कि इनका आपस में कंपैरिजन करें तो इनका कितना चार्ज है, इसका है माइनस वन, प्लस वन और जीरो, ठीक है। अब इसका मास जो है वो मास कितना है ELECTRON का, nine point one zero nine three eight two into ten की पावर माइनस थर्टी वन, ठीक है। और PROTON का कितना है one point six seven two six two one six into ten की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन। और neutron का कितना है one point six seven four nine two seven into ten की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन। तो यहाँ से आप देख पा रहे हो कि जो neutron है उसका मास जो है वो थोड़ा सा PROTON से ज्यादा है, neutron का मास PROTON से ज्यादा है, ठीक है, आप यहाँ पे देख पा रहे हो। और जो ELECTRON का है वो तो बहुत ही कम मास है इन कंपैरिजन टू PROTON और neutron, ठीक है। तो एटॉमिक मास को जो कंट्रीब्यूट करती है स्पीशी वो क्या क्या है, PROTON और neutron, ठीक है। और इनका मास जो है अगर हम वन बाई ट्वेल्व कार्बन एटम से कंपेयर करें तो उनकी जो वैल्यू वो क्या आ रही है ELECTRON की point zero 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 five four और PROTON की आ रही है one point zero zero seven two seven और neutron की कितनी आ रही है one point zero zero eight six seven. Approximately zero आ रही है ELECTRON की, PROTON की आ रही है वन, neutron की आ रही है वन, ठीक है। तो ये हमारे सब एटॉमिक पार्टिकल्स थे ELECTRON, PROTON और neutron. तो हमने सबकी डिस्कवरी देख ली, दैट इज ELECTRON, PROTON और neutron की। और ये हमारे पास क्या है, they are building blocks of atom. किसी भी एटम के क्या है, बिल्डिंग ब्लॉक्स है। इसका मतलब क्या है कि अगर हमारे पास एटम का स्ट्रक्चर है तो यहाँ पे सेंटर में क्या होता है, आपको पता है न्यूक्लियस होता है सेंटर में। यहाँ पे अभी हम और डिटेल में इसको पढ़ेंगे हमारी आगे आने वाली वीडियोस में। ये क्या है, ये न्यूक्लियस है यहाँ पे, और न्यूक्लियस के अंदर क्या है, प्रोटॉन्स। ये आप देख पा रहे हो ये प्रोटॉन्स हैं और ये न्यूट्रॉन्स हैं यहाँ पे, ठीक है। प्रोटॉन्स कैरी पॉजिटिव चार्ज और न्यूट्रॉन्स का neutral, no charge, no charge. और यहाँ पे ये क्या है, न्यूक्लियस, न्यूक्लियस में PROTON हो गया, neutron हो गया, और जो आसपास यहाँ पे रोटेट जो कर रहे हैं यहाँ पे ये क्या है, दीज आर ELECTRON, ये वाले, ये ELECTRON है। तो ये क्या है, ये atomic structure बनाने के लिए प्रोटॉन्स, न्यूट्रॉन्स और ELECTRON क्या है, they are building blocks of atom structure. तो हमने इनकी डिस्कवरी देख ली और यहाँ पे हमारा हुआ finish topic regarding sub atomic particles, जो हमने अलग अलग इनकी डिस्कवरी देखी थी ELECTRON की, PROTON की, neutron की। तो ये बच्चे आपका CLASS 11 का जो सिलेबस था इसमें सब एटॉमिक पार्टिकल्स का मैंने उसके अकॉर्डिंग करवाया है। अगर आप इसमें कुछ एडवांस्ड वर्जन स्टडी करना चाहते हैं तो उसके रिगार्डिंग आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हो, तो मैं आपको उसके अकॉर्डिंग इसको एक्सप्लेन कर दूंगी। तो अब तक के लिए इतना ही, हमने सबकी इनकी डिस्कवरी देख ली है। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में विद आवर न्यू टॉपिक। तो तब तक के लिए अगर आपको कोई भी क्वेरी है बच्चे, आप मुझे कमेंट सेक्शन पे लिख के बता सकते हैं। तब तक आप ध्यान रखिए, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Okay students, bye bye.